जाहिन दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल टीम जोब एजूकेशन में मेरा नाम है बल्रम्द रानिया देखे हिंदी व्याकरन की यह आठवी क्लास है जिसमें मैं आपको जैंडर करवाने वाला हूं जैंडर मींस जो लिंक के बारे में करव 98% सभी कोर्शन हो जाएगा आपके यह सारे टोपिक्स मैंने कवर करा दिया है अपने चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर इन टोपिक्स की वीडियो भी आप देख लीजिए आपकी हिंदी बहुत अच्छे से कंप्लेट हो जाएगी हिंदी का मैं पूरा कोर्स कराऊंगा और वी फ्री में कराऊंगा कोई पेड यह इस वीडियो का पीड़ीएफ आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में लिंक दिया गया है हमारी टेलिग्राम ग्रूप का उसे जोइन करकर आपकिसी भी वीडियो का और इस वीडियो का पीडियो महां से प्राप्त कर सकते आगा आज की जैसे कि मैंने आपको बताया है gender से होने वाली यानिकि link से होने वाली है जिसमें male और female सब्दों को कैसे पैचान सकते देखे आपने ध्यान करना है इससे पहली जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी आई हैं जिसमें आपसे पूरा वाक्य भी पुछा जाता था लेकिन यहां पर केवल सब्दों का खेल होगा सब्दों को आपको बताना होगा कि एक सब्द मेल है या फीमेल है यहां इसकी परीभासा की बात करें तो आपने थोड़ी सी चीज़ों को यहां पर नोट्डाउन करना है बस इनको समझ के चलना है यह लिंक जो है जिसको gender कहते हैं संस्क्रित भासा का सब्द है जिसका अर्थ होता है चिन निसान अर्थार्थ पहचान तो कभी आपका जो यह समनारती सब्द होते हैं उसमें पूछ लिया जाए तो आप यह चीजे भी वहां से कवर कर सकते हो सब्दों के जिस रूप से बहुत होता हो कि वह पुरुष जाती का है या इस्तरी जाती का है यह इसकी परिभास है सभी जानते हैं इसमें कोई जादे मतलब रोकिट साइंस नहीं है वे सब्द जो हमें मतलब की पुरुष जाती के बारे में बताते हो और वे सब्द जो हमें इस्तिर जाती के बारे में बताते हूं वे ही जेंडर कहलाते हैं बस और कुछ भी लिए इसमें लिंक के भेदों की बात करें तो लिंक के देखे हिंदी में तो दोई भेद होते हैं वैसे तो तीन भेद बताया जाते हैं इस्तिर लिंग पूर लिंग और नपुंसक लिंग तो तो male और दूसरा female यानि कि दो ही gender होते हैं पुर्लिंग और इस्तिरिलिंग आगे बात करते हैं तो यहां पर पुर्लिंग सब्दों के बारे में अभी मैंने बताया जिन सब्दों सा आपको यह पता लगता हो कि वह पुरुसुजाती का है वह पुर्लिंग कहलाता है एक्जाम कर सकते हो तो पहचान के लिए बहुत जरूरी है अभी रुके रहिए वीडियो के साथ आप मैं ट्रिक भी बताने वाला हूं ट्रिक से आप मतलब कि अराम से कोई भी कोश्चन होगा ना वह बड़े प्यार से कर पाऊगा आप कुछ भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली उस इस तरह के प्रित्य मिलते हैं वो सभी पुर्लिंग सब्द होते हैं पुर्लिंग वार्ड होते हैं अब यहाँ पर और कैटेगरी मैंने बनाई है हाँ जैसे तारो ग्रहों के नाम यहाँ पर सूरिया चंदर्मा मंगल बस यहाँ पर प्रत्वी जो है इसका अपवाद है प् पूड़ा इस तरह जितने भी पहाड़ों और परवतों के नाम आएंगे वो भी हम पुर्लिंग में रखेंगे धात्वों के नाम जितनी भी धात्व हैं सोना लोहा पीता लादी ये सब धात्व भी पुर्लिंग में रखी जाती हैं समय चक्र जो समय चक्र के नाम होते हैं दि इतनों के नाम जितने भी रतन होते हैं जवारात होते हैं हीरे मोती पन्ना मुंगा ये सब पूर्लिंग रखे जाते हैं तो सबसे पहले मैं आपको ट्रिक बता देता हूं फिर आगे बढ़ूंगा चाहे तो आप यह वीडियो को यहीं पर छोड़ देना आगे आपको जानने क आप की सब्ति करते हैं यदि आप वाक्त जो भी सब्द दिया गया है उसमें मेरा मेरी इस ट्र kisses करते हैं उसका उची यह राम से किसी भी मतलब कि सब्द को पहचान पाऊगे कि CC wellness चैनल में के मैं इक कैसे पहचान पाऊगे वे मह भी आपको पदेल को क्या पर सभी इह पू question करना है मेरा सेर होता है या मेरी सेर होती है मेरी सेर नहीं होता ये सुध नहीं है असुध है तो इसके लिए मेरा ही लगाया जाएगा उसी तरह यहां पर नदी है नदी के लिए मेरी नदी होती है ना कि मेरा नदी मेरा नदी नहीं होगा उसी तरह ये भी लगा के देख सकते आप उसका सेर या उसकी सेर उसकी सेर नहीं होती है उसका सेर नहीं होता उसी तरह उसकी नदी हो सकती है उसका नदी नहीं होगी यहाँ पर सोने के साथ लगा सकते हो मेरा सोना ना कि मेरी सोनी ठीक है इस तरह से आप लगा सकते हो तो यदि यह ट्रिक आप यूज करते हो किसी बनाता है तो उन्हें कैसे सही कर पाऊगे वहां पर ट्रिक काम नहीं करते हैं जैसे यहां पर दूद है तो यह सभी वर्ड आप देख लेना लगा कर जैसे अंग्रेजी है मेरी अंग्रेजी होगी ना कि मेरा अंग्रेजी तो यहां पर मेरा मेरी से आप पहचान सकते हो किसी सब्द को इस तरी लिंग में या पुर्लिंग में आगे बात करते हैं पुर्लिंग करा रहा था आपको पुर्लिंग में और क्या-क्या लगाओगे मेरा मेरी तो मेरी दही मेरा दही ऐसा हो सकता है लेकिन दही बहुत बार पुछ गया है ये लिक्विड होनी की वज़े से पुर्लिंग आ जाता है उसी तरह जैसे कढ़ी है कढ़ी कढ़ी चावल जो होते है उस टाइप से कढ़ी जो है ये भी क्या जाएगा पुर के नाम पूरी Gregory होँगे महीनों भार्तिय महीनों के नाम जैसे चेत्र वसाक यह सभी भी पूरी नो होते हैं तो यह इंपोटेंट चा्थ कुछ वाड़ ऐसे हो सकते हैं कि मेरा मेरी उसका उसकी से नहीं निकल पाएंगे हो आगे बात करते हैं जो इस्तरी लिंग इस्तरी लिंग जो है उन्हें कैसे पहचान सकते हो आप जिन सब्दों से इस्तरी तुका बहुत होता है यानि कि इस्तरी जाती का बहुत हो जैसे बालिका, सेर्नी, गाए ये सभी सिंपल हैं इसमें कोई ज्यादा समझाने वाली बात न लेकिन सब्दों को कैसे पहचान सकते हो तो यहां देखें महां पर मैंने बताया था आपको कुछ प्रत्य यहां पर भी आपने प्रत्य लगाने होंगे जहां पर भी आपको यह प्रत्य सब्द के बाद में दिखाई देते हैं दरसल प्रत्य जो होते हैं मैंने पहली वीडियो आपको किसी भी सब्द के बाद में दिखाए देते हैं, तो वो सभी सब्द कैसे होंगे, इस्त्रिलिंग हो जाएंगे, लीपियों के नाम, देवनागरी, फार्सी, रोमन, गुर्मुखी, ये सभी लीपि, जितनी भी लीपियों के नाम है, मतलब जो भालसा लीपि होती हैं, जिसको हम लिखते हैं, हिंदी देवनागरी, तो ये सभी लीपियों भी इस्त्रिलिंग मा जाएगे, यहने फीमेल जंडर होंगे, आकरांत सब्द जैसे बेटी, रोटी, एक साथ जो सब्द आते हैं, वो आकरांत होते हैं, बेटी, रोटी, मकडी, ककडी, लोकी, चोटी, तो ये सभी सब्द भी हम इस्त्रीलिंग में रखते हैं। आगे इस्त्रीलिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको ये चीज़ समझना होगा, वर्ण माला की ये जो अक्सर है, इ, बड़ी जो है, और रिसी, इनको छोड़ कर से सभी जो होते हैं, ये पुर्लिंग होते हैं, ये निपुष्लिंग होता है, इसका आप उन्हें यूजने करना, बाकि इसकी बात करें, तो ये आजाएगा, वर्ण माला का जो अक्सर है, ये इस्त्रीलिंग में रखते जाते हैं, तिथियों के नामों की बात करें, जो भी तिथि होती हैं, जैसे अमावश्य, पुर्नी, मा, एकादसी, ये सभी इस्त्रीलिंग होती हैं, भासाओ के नाम हिंदी, पंजाबी, गुजराती और अंग्रेजी, जितनी भी भासाओ के नाम हैं, इनको भी हम इस्त्रीलिंग में रखते हैं, बोलियों के नाम इनको भी स्त्रीलिंग में रखते हैं, जैसे पाड़ी और हर्याण में बोली जो होती हैं, पंजाबी बोली हो कोयल भेड बुलबुल मैना तितली सवारी मचली मकड़ी मक्खी मकड़ी छिपकली लोंगड़ी और गिलहरी यह सभी सब्द जो होते हैं हमेशा ओल्वेज फिमेल जेंडर होते हैं यानि की स्त्रीलिंग होते हैं इनकी बत करें तो यहाँ पर उल्लू, कीड़ा, तोता, खरगोष इस टाइप के जितने भी सब्द हैं मैंने यहाँ पर लिखे हैं सब यह सब्द आपको पीडियाप में प्रोवाइड हो जाएंगे वहाँ से आप त्या मादा लगाकर नर या मादा लगाकर इन्हें आप इस्त्रीलिंग और पूर्लिंग में कनवर्ट कर सकते हो आगे बात करता हूं तो नित्या पूर्लिंग सब्दों में मादा सब्द अभी जो मैंने बताया आपको उसी को हम यहाँ पर समझ लेते हैं अच्छे जैसे भेडिय है भेडिया पूर्लिंग सब्द है इसको अपने इस्त्रीलिंग बनाना तो यहाँ पर मादा लगाना हुगा मगरमच है इस पर भी मादा लगाकर मादा मगरमच मच्छर है मादा मच्छर खरगोस है मादा खरगोस तो इस तरह इन पर मादा लगाकर या नर लगाकर आप क्य गोड़ी में क्या करना है आपको नर लगाना है और नर लगाकर इनहें आप मतलब कि यह बना सकता है यह उल्टा होगया है ने इधर इन सब्दों को बना सकते हो नर या मादा करके तो यह थोड़ा सा गलत हो गये था, देख लेना इसको, आगे बात करते हूं, mixed category, यानि कि कुछ तो उसके अंदर आपको sterling मिलने वाले हैं, और कुछ purling मिलने वाले हैं, कैसे यहाँ पर सरीर और अंगों के नाम, सरीर और अंगों के नाम देखें, यहाँ पर आख पुतली है जितने नाम लिखें हैं, यह सब होते हैं, sterling, सरीरों के कुछ नाम purling होते हैं, जो हमेसा purling ही होते हैं, तो आपने देखना है, आख, जैसे मेरी आख, मेरा आख, मेरा आख नहीं होती, मेरी आख होती है, पुतली, नाख, मूच, जीव, गर्दन, छाती, इस तरह के जितने भी सब्द हैं सरीर और अंगों के नाम तो पुर्लिंग में भी रखे जाते हैं और इस त्रीलिंग में भी रखे जाते हैं उसी तरह मैंने शुरू में बताया था आपको जो महीनों के नाम हैं जनवरी फरवरी मैं जोलाई ये तो होगे वही आपके इस त्रीलिंग फीमेल जे कहलाएंगे जो भी दाले होती हैं आपकी यह कहलाती हैं आपकी इस तरह आप मिक्स कैटेगरी को भी दो भागों में डिवाइड करके अच्छी से अपने तेयरी कर सकते हो आगे बात करते हैं थोड़ा सा रहे बस टोपिक आप समझ लीजिए दो-तिन पोईंट बहुत इंपोर हैं मतलब उनका आप इस्त्रिलिंग नहीं बना सकते या पूर्लिंग नहीं बना सकते उनके लिए आपको एक नया सब्द क्रियेट करना पड़ता है जैसे माता है माता अब इसका पूर्लिंग बनाने के लिए आपको पिता लगाना पड़ेगा तो यह इसका क्या हो जाएग बहुत पर कुछ अभी जा चुका है, साधू का साध्वी हो जाएगा, समराट का समराग्य, important है, ये भी बहुत important है, ठीक है, उसके बाद पिता ये मैंने बता दिया आपको, वर वधू हो जाएगा, देखे वर में कुछ भी नहीं लगा सकते हैं, आप इसके लिए नया सब्द create करना पड़ेगा आपको बैल गाएं हो गया और बिलाव का बिल लिया जाएगा लास्ट में थोड़ी सी चीज़े और देख लीज़े यहां पर आजाएगा एक समान सब्द ओके अर्थ है जैसे मतलब एक समान यह सब्द होते तो एक समान लेकिन इनके जो अर्थ के आधार पर इनका जो लिंग होता है वो चेंज होता है जो जैंडर है वो चेंज होता है अर्थ के आधार पर होता है यहां पर मैंने लिखा भी अर्थ के आधार पर लिंग भेद कैसे होगा कोटी एक कोटी का मतलब होता है करोड और एक कोटी का मतलब होता है स्रेनी तो ये इस त्रेलिंग में चला जाएगा विधी विधी का मतलब होता है ब्रह्मा और विधी का मतलब होता है तारीका तरीका सोरी यहां पर आ जाएगा तरीका टीका तिलक होता है और टीका में change कर सकते हो female या male gender में जैसे कल बीता आने वाला और कल का मतलब machine भी होता है तो important है यह सारे सब्द मैंने जितने भी लिए हैं किसी ने किसी exam में आय हुए हैं तो पूछा भी जा सकता है और पूछे जाने की संभावनाई भी जाने बढ़ जाती है मतलब होता है छोर या किनारा और का मतलब होता है दिसा वाक या तरफ जिसकी और इसारा किया जाता है वो ठीक है इस तरह के stap में और सब्दों की अच्छे से त्यारी कर सकते हो और मैंने समझा भी दिया है् आपको अर्थ धार पर कैसे ओर काम और त्यारी करती है ऐहांし, आपका कोई भी वर्ड होगा तो वोनिस हो जाएगा आगे बात करते हैं यहां पर अब हैलिंग को से मत जोड़ लेना अलग चीज अबहलिंग मतब जो दोनों के लिए समान होता है वह कहलाता है सामान कैसे होगा ये जितने भी पद अधिकारियों के नाम लिखे हुए हैं यहाँ पर जैसे परधान मंत्री, मंत्री, डाक्टर, मैनेजर, राजदूत, राश्टपती, अध्यक्स, प्रोफेसर, सचीव, और जी, सभापती इन सब्दों को आप कैसे कर सकते हो तो इनके लिए आपको किरिया का प्रियों करना पड़ता है किरिया कैसे यह रहा यहाँ पर किरिया से पहचान होती है कि जैसे डाक्टर घर चली गई, यह किरिया है, जाना, खाना, पीना, उटना, बैटना, यह सब किरिया है चला गया, तो महाँ पर इनका जो पता लगेगा, वो हमें किस्से लगेगा, वो किरिया से पता लगेगा, परधान मंत्री पधार रहे हैं, या परधान मंत्री पधार रही हैं, रही हैं, तो रही हैं या रहे हैं, ये फिमेल और मेल इस तरह से कनवर्ट होते हैं, इंजीनियर सहाब विदेश जा रहे हैं तो इनका जो आप बदलाव कर सकते हो उनका पता लगेगा आपको केवल किरिया से तो ये चीज़े भी आपने समझनी है और लाश्ट में बस दो तीन फैक्ट है इनको जान लेते हैं लिंग एक विकारी सब्द है जो मैंने आपको सुरू में पर परिवर्तन होता रहता है लिंग संस्किर्ट का जो जेंडर होता है यह संस्किर्ट वासा का सब्द है मैंने सुरू में बता दिये था आपको लिंग का जो निर्धारन होता है संग्या के आधार पर होता है लेकिन कुछ कुछ जंग है इसका आर्थ के आधार पर भी होता तो ये चीज़े आपने समझ देनी है इस वीडियो में इतना ही नेक्ट वीडियो के साथ फिर मिलता हूँ